आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर आपका हार्दिक स्वागत करता है। कक्षा द्वितीया, विषय पर्यावरण अध्ययन, अध्याय ग्यारह, संतुलित आहार एवं उनके स्रोत। संतुलित आहार न मिलने पर कई प्रकार के रोग हो जाते हैं। संतुलित भोजन में कई प्रकार के आवश्यक तत्व पाए जाते हैं जो निम्न प्रकार है। पहला है कार्बोहाइड्रेट। गुड़, दूध, दही, मक्खन, चीनी आदि से प्राप्त होता है। ये शरीर को ऊर्जा तथा ताप प्रदान करता है। संतुलित आहार न मिलने पर अनेक प्रकार की बीमारियाँ फैल जाती है। संतुलित आहार में अनेक प्रकार के तत्व पाए जाते हैं। उनमें से पहला तत्व है कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट हम, हमें किससे मिलता है? गुड़, दूध, दही, मक्खन, चीनी आदि से प्राप्त होता है। वसा। वसा चिकने पदार्थ घी, तेल, मक्खन आदि से प्राप्त होती है। ये शरीर को बलवान तथा पुष्ट बनाती है। प्रोटीन। यह गेहूँ, चावल, दाल, अंडे, दूध आदि भोज्य पदार्थों से प्राप्त होता है। ये शरीर की वृद्धि एवं टूट फूट की मरम्मत करता है। दूसरा है वसा। वसा चिकने पदार्थों से मिलता है, जैसे घी है, तेल है, मक्खन आदि से प्राप्त होता है, जिससे शरीर मजबूत और ताकतवर बनता है। प्रोटीन। प्रोटीन गेहूँ, चावल, दाल, अंडे, दूध आदि से प्राप्त होता है। ये शरीर की टूट फूट के लिए मरम्मत करता है। खनिज लवण। ये नमक, कैल्शियम, हरी तथा पत्ते वाली सब्जियों से प्राप्त होता है। ये खून को साफ करने के लिए आवश्यक तत्व है। अगला है विटामिन। विटामिन फलों, मेवों, हरी सब्जियों से अंकुरित अनाज, दालों तथा सलाद आदि से प्राप्त होता है। खनिज लवण, नमक, कैल्शियम हरी पत्तेदार सब्जियों से प्राप्त होता है। ये खून को साफ करने के लिए आवश्यक तत्व है। विटामिन। विटामिन फलों, मेवों, हरी सब्जियों, अंकुरित अनाज, दालों आदि से प्राप्त होता है। अगला है जल। जल हमारे लिए अति आवश्यक है। ये भोजन को पचाने और शरीर का तापमान बनाए रखने में सहायक है। हमें प्रतिदिन आठ से दस गिलास पानी पीना चाहिए। भोजन हमेशा शुद्ध, ताज़ा तथा जीवाणु रहित ही करना चाहिए। जल हमारे शरीर के लिए अति आवश्यक है। ये भोजन को पचाने और शरीर को का तापमान बनाए रखने में सहायक होता है। हमें प्रतिदिन आठ से दस गिलास पानी पीना चाहिए। भोजन हमेशा शुद्ध, ताज़ा और जीवाणु रहित ही करना।
हाँ अथवा नहीं में उत्तर दीजिए। पहला, मांस, मछली, अंडे शाकाहारी भोजन है। नहीं। दूसरा, जल शरीर की सभी क्रियाओं के संचालन में आवश्यक है। हाँ। प्रश्न नंबर एक, प्रोटीन हमें किस किस से मिलता है? उत्तर, प्रोटीन हमें गेहूँ, चावल, दाल, अंडे, दूध आदि भोज्य पदार्थों से मिलता है।